नमस्कार, हमारे साथ आज पूर्वांचल के पहले जनप्रतिनिधि महाबल मिश्रा जी हैं। महाबल मिश्रा जी पूर्वांचल ही नहीं बल्कि नीचे झुग्गी झोपड़ी कॉलोनी से लेकर के सागरपुर और द्वारका विधानसभा, उस समय तत्कालिक नस-, नसीरपुर विधानसभा स्थापित होने तक जन जन की लड़ाई लड़ी। महाबल मिश्रा जी निगम पार्षद से लेकर और लोकसभा सदस्य तक का सफ़र तय किया है। एक समय था कि पूर्वांचल के नाम पे अगर दिल्ली में सिर्फ नाम लिया जाता था तो सिर्फ महाबल मिश्रा का लिया जाता था, लेकिन आज समय परिस्थितियां बदली और पूर्वांचल में बहुत सारे लोग पूर्वांचल के नाम पे राजनीति करने लगे। महाबल मिश्रा जी वो शख्सियत हैं जो 2002 में अपने ही सरकार के विरुद्ध छठ के लिए छुट्टी मांगने के लिए शीला दीक्षित से लड़ बैठे थे और इन्हीं के कार्यक्रम में शीला दीक्षित ने छठ को, छठ के लिए अवकाश घोषित किया था। उसके साथ ही महाबल मिश्रा जी जो आज तीर्थ कमेटी बहुत चर्चा में है, उस समय 2002 में 21 अक्टूबर 2002 को महाबल मिश्रा जी ने तीर्थ कमेटी गठित करने के लिए अपने ही सरकार के शासनकाल में विधानसभा में तीर्थ कमेटी घोषित करने के लिए भी आवाज़ उठाई थी और उनकी आवाज़ सुनी भी गई थी और उसके बाद तीर्थ कमेटी की गठन हुआ था। महाबल मिश्रा जी राजनीतिक से अलग हट करके सबके लिए काम किया। यहाँ तक कि पूर्वांचली के नाम पे आज भी अगर किसी का नाम लिया जाता है तो पहला नाम महाबल मिश्रा का आता है। महाबल मिश्रा जी अब पूर्व सांसद हैं, सत्ता में नहीं है, फिर भी जहाँ छठ पे राजनीति हो रही है उस राजनीति में आज भी अगर कोई नाम आ रहा है तो चाहे जमुना पार हो या जमुना के इस पार हो, महाबल मिश्रा का नाम एक बार चर्चा में जरूर आ जाता है जब छठ की बात आती है। तो बेशक 70 घाट से 1100 घाट करने का दावा वर्तमान सरकार कर रही हो, निगम भी भाजपा निगम के माध्यम से अपना दावा ठोक रही हो कि हम 119 घाट बनाएं, लेकिन अगर छठ की बात आती है तो सबके जहन पे एक बार महाबल मिश्रा का वो सफ़ेद बाल वाला चेहरा जरूर सबके निगाह पे दौड़ जाता है। महाबल जी, तब के दिनों में आप पूर्वांचल के इकलौता नेता थे और आज पूर्वांचली नेता से दिल्ली भरी पड़ी है, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
नमस्कार धनंजय, मुझे खुशी है जो आज जिसका कल्पना मैंने की थी, जिस पूर्वांचल के लोगों को जो अवहेलना के दृष्टि से लोग देखते थे, और उस महात्मा गांधी जी की लाइन मैं नहीं भूलूंगा, जब अफ्रीका में, साउथ अफ्रीका में जब महात्मा गांधी जी को ट्रेन से उतार दिया गया था, जो आप ट्रेन से बैठने दिया गया था, तो उस उनसे एक शिक्षा मिली थी जब मैं यहाँ आया था 80 में पोस्टिंग होके आर्मी में, तो बस में से जब उतारा गया आदमी तो एक शिक्षा मिली थी, तो आज उसकी लड़ाई लड़ा। उस समय लोग दिल्ली में किस तरह से पुकारते थे, बिहारी कहना हमें गर्व की बात है, लेकिन जिस भाषा का प्रयोग करता था वो गाली से बढ़ के था। और शुरुआत किया। आज वोट नहीं बनती थी, राशन कार्ड नहीं बनती थी, एडमिशन नहीं होता था, हॉस्पिटल में इलाज नहीं होता था, जिसकी लंबी लड़ाई लड़ा और लड़ाई लड़ा, वोट बन गया। अब मैं समझता हूं आपका आज वर्तमान परिस्थिति में, उस समय हम नेता थे, तीन तीन मर्डर हुए मेरे प्रदर्शन में। आप जाके देख सकते हैं उन्नीस सौ पचासी में प्रदर्शन हुआ, महावीर किले में सुनील समाधि बनी। आप देख सकते हैं उन्नीस सौ तिरानवे में यहाँ प्रदर्शन हुआ, दो आदमी मरा अनाथाई को नहीं टूटने के लिए। वो भी दिन याद है जो सात दिन भूख हड़ताल किए थे, वोटर आई कार्ड नहीं बनता था, राशन कार्ड नहीं बनता था, बनता था, वो भी स्ट्राइक किए थे। तो मुझे वो सब याद है। लेकिन आज आपने कहा वर्तमान परिस्थिति में ठीक है, ज्यादे जोगी मठ उजार, ज्यादे जोगी मठ उजार। तो धाराशाही अभी पूर्वांचल के लोग बिहार से उत्तर प्रदेश से आए हैं, आज दिल्ली में पहले पूर्वांचली थे, अब पूर्वांचल से हट के बहुत सारे बट गए हैं और बटने से हम कमजोर हुए हैं, नेता ज्यादा बन गए हैं, लेकिन सम्मान और दृष्टि से बरगद का पेड़ हमेशा छाया देता है। अंडी बगंडी बहुत पैदा होते हैं, अंडी बगंडी तो बरसात आती है गल जाता है, लेकिन बरगद का पेड़ गलता नहीं है। तो महाबल मिश्रा का तो इतिहास है। यदि छठ की छुट्टी की बात करूं, छठ को तीर्थ कमेटी में याद करूं, तो मैं विधानसभा में उठाया था। जब विधानसभा में खड़ा होकर एक विधायक कहा था जो महाबल मिश्रा दिल्ली को बिहार बनाना चाहते हैं, अब तो बिहार बन गया। अब मुझे खुशी इस बात की है, मुझे खुशी इस बात की है, जो लोग विरोध करते थे, जो लोग छठ के बारे में नहीं जानते थे, छठ की महिमा का गुणगान करना मेरे शक्ति की बात नहीं है। छठ उस समय भी मनती थी, छत पर मनती थी, गली में तगार रख के बनती थी, गड्ढे खोद खोद के बनती थी। लेकिन उन्नीस सौ अंठानवे में जीतने के बाद छठ मैया ने शक्ति दी और मैं श्रीमती शीला दीक्षित से आग्रह किया, और चंद्रशेखर जी का बहुत बड़ा योगदान है, स्वर्गीय चंद्रशेखर जी को नहीं भुलाया जा सकता, उनका भी बहुत बड़ा योगदान है। और छठ की छुट्टी मिली, ऐच्छिक छठ तीर्थ कमेटी बनी और बहुत छोटे से शुरुआत हुआ। बच्चा पैदा लेते ही आईएएस नहीं बनता है, कानून बनाना मुश्किल था, कानून बन गया। तो अब जो नेता लोग विरोध करते थे, अब दिल्ली की कोई ऐसा बैनर नहीं दिखाई देता, होल्डिंग नहीं दिखाई देता जिस पर छठ मैया की, छठ मैया के प्रति श्रद्धा नहीं अर्पित किया गया है। आज हर नेता के बोर्ड पर देखते हैं छठ उत्सव की मुबारक। आज गर्व से फूल रहा है। मेरा सपना था, आज वो सपना साकार हुआ। जो किसी जात धर्म का एमएलए एमपी है, कोई भी सरकार है, उसको बढ़ाएगा घटाएगा नहीं। जो एक छोटी सी बरगद का पीर था, आज बड़ा बन गया है। उसमें सभी का योगदान को मैं मुबारकबाद देता हूँ, धन्यवाद देता हूँ। छठ को चाहे स्वार्थ में जुड़े हों, उनको वोट के खातिर जुड़ा हो, लेकिन मेरा तो श्रद्धा था। उस श्रद्धा की बरगद का पेड़ बड़ा ऊंचा हो गया है, बड़ा सख्त हो गया, शक्तिशाली हो गया है। अब इसको कोई उखाड़ के फेंक नहीं सकता, इसको बढ़ाएगा, सींचेगा। आज सरकार सींच रही है, नगर निगम के भी लोग कहते हैं हम करेंगे, दिल्ली सरकार भी कहता है, केंद्र सरकार भी कहता है, लेकिन जमुना घाट, जमुना में अभी तक दिल्ली हरियाणा से पानी छूटा नहीं है। छठ परसों है और हरियाणा से पानी छूटा नहीं है। तो भाई एक सप्ताह पहले हरियाणा सरकार से मीटिंग होती थी, पानी छोड़ा जाता था, श्रद्धालु उस पानी, गंदे पानी में अर्घ नहीं दे सकते, तो ये नहीं होती थी। तो सिर्फ बात से नहीं, बात करके या भाषण देने से नहीं, शहर जमीन पर काम करने की आवश्यकता है। आप डाबड़ी घाट पर जाके देखिए, अभी पहले सब नेता विजिट करते थे, आज डाबड़ी घाट पर जाके देखिए, काम ही नहीं कुछ हुआ। आप जाके देखिए, आज बड़ी मुश्किल से मैं काम शुरू कराया। तो भाई चुनाव के वक्त था तब एमपी भी आते थे, एमएलए भी आते थे, काउंसिलर। अभी कोई यहाँ झांकने भी नहीं आया, कोई उनके प्रतिनिधि भी नहीं आया झांकने के लिए। तो जाके जाके डाबड़ी आपके किनारे में है, ये घाट है सामने में, कोई नहीं आया। तो ये लोग सिर्फ प्रचार प्रसार करते हैं, काम कम प्रचार ज्यादा। पूर्वांचल के हितैषी सब बनते हैं क्योंकि वोट लेना है। महाबल मिश्रा का वोट से नहीं, स्वाभिमान की रक्षा करना है, इसलिए स्वाभिमान के लिए छठ बना। हमारा संस्कृति और सभ्यता और हमारे देवता मजबूत हुआ है। ये आपने कहा नेता, स्वाभाविक है, परिवार बढ़ता है तो डिफरेंट डिफरेंट जगह लोग जाते हैं। अभी तीन पार्टी हो गया, पहले कांग्रेस और बीजेपी था, आम आदमी है, तो हर पार्टी में लोग गए हैं। अब इसका कारण है, राजनीति में जाने का कारण है जो समृद्धिशाली बने हैं। वो दिन भी याद है जब हम पाँच हजार में प्लाट लिए थे लोग, आज एक करोड़ का बन गया। तो पहले सौ गज वाला भी, दो सौ गज भी, पाँच सौ गज वाला या पचास गज का एक ही प्रॉब्लम था, ना बिजली था, ना पानी था, ना रोड था, नाली था, कुछ नहीं था। अब लड़ाई जो उन्नीस सौ निन्यानवे से अनऑथराइज कॉलोनी की लड़ाई लड़ा, अंठानवे से, संतानवे से, छियासी से, वो लड़ाई जब निन्यानवे में काम शुरू हुआ अनऑथराइज कॉलोनी का, मेट्रो आया, दिल्ली में विकास हुआ, फ्लाईओवर बने। जब दिल्ली का विकास हुआ तो कॉलोनियों का विकास हुआ, कॉलोनी का विकास हुआ, रोड, नाली, बिजली, पानी सब लग गया। तो अभी पाँच हज़ार का चीज़ एक करोड़ का बन गया। तो एक करोड़ का बन गया तो समझते हैं हमारे बच्चे पढ़ लिख लिए, कोई डॉक्टर है, कोई में तो पढ़ लिख लिए। तो जब प्रॉस्पेरिटी आती है तो नेतागिरी का भी लोगों के मन में आता है। बहुत सारे नेता बने हैं, लेकिन बिखराव हुआ है। बिखराव से उसे मैं समझता हूँ कमज़ोर हम हो रहे हैं, लेकिन देर आया दुरुस्त आया समझना पड़ेगा। अब तो लोग भाषा में बट रहे हैं, कोई कहता है ये मिथिलांचल है, कोई कहता है ये भोजपुरी है, तो कोई कहता है ये मगही है। तो ये सब भाषा में बंटने से नहीं, पूर्वांचल एक शब्द है जिससे यहाँ से पूरब देखो सब एक जब तक नहीं होगा तब तक दिल्ली का कल्याण, पूर्वांचल का कल्याण नहीं होगा।
महाबल जी, महाबल जी, मेरा आपसे सवाल ये है कि तब के और अब के पूर्वांचली वासियों के त्योहारों में आपको क्या अंतर देखने को मिलता है, क्योंकि समय के साथ काफी कुछ बदल गया है।
देखिए, बहुत अब लोग समृद्धशाली आए हैं, उनमें अपने भी खर्च करने की ताकत आ गई है। उस समय था जब चंदा लेके पर्ची काटते थे लोग, कोई ग्यारह रुपया, कोई इक्कीस रुपया, कोई एक सौ एक देता था इस तरह। अब सरकार तीर्थ कमेटी में सम्मिलित हो गया, अब पर्ची काटने की जरूरत नहीं है, अब तो पर्ची काटने की जरूरत नहीं है। और समृद्धशाली हुआ है, जब मज-, परिवार मजबूत होता है, समाज मजबूत होता है, तो मजबूती से छठ का दिखाई। लेकिन उतनी ही राजनीति छठ में हो गया। छठ के नाम से लोग वोट बनाने की काम कर रहे हैं, राजनीति कर रहे हैं, श्रद्धा से नहीं। श्रद्धा तो जो लोग करते हैं वो श्रद्धालु हैं, जो लोग नेतागिरी करते हैं, अन्य लोग जो नेतागिरी करते हैं वो वोट के खातिर करते हैं। जो बिहार पूरब के लोग श्रद्धा से करते हैं, श्रद्धा से हमें छठ मनाना चाहिए, इसमें राजनीति को लाना नहीं चाहिए। मैं छठ मैया से आग्रह करता हूं कि सबको सुबुद्धि दे, छठ में राजनीति नहीं, छठ हमारा पूर्वांचल का त्यौहार है और बहुत बड़ा त्यौहार जो आज मॉरिशस से, फिजी से, सूरीनाम में, हमें जहां भी हिंदुस्तान में गया, अपनी भाषा, अपनी संस्कृति, सभ्यता, आराध्य देवता को मजबूत किया है। ये पूर्वांचल लोगों की जीत है।
मिश्रा जी, पूर्वांचल लोगों की जीत है। उस समय भी जब इने गिने संगठन पूर्वांचल के नाम पे थे, आज लगभग 134 रजिस्टर्ड संगठन है दिल्ली में और सबको ही दम भरता है कि हम पूर्वांचलियों के, पूर्वांचलियों के हितैषी हैं।
जी।
लेकिन 134 रजिस्टर्ड संगठन होने के बाद उतना मैंने जोड़ नहीं दिखता जितना जब दो चार संगठन थे और जिसके आप कभी संरक्षक हुआ करते थे और उस समय इकट्ठा था। क्या ये राजनीतिक बिखराव है या पूर्वांचली आपस में एक दूसरे से बिखर गए?
देखिए, दोनों चीज है, आपके दोनों बात से राजनीतिक बिखराव भी है और एक दूसरे की अहंग का भी सवाल हो गया है। जब अहंग आ जाए तो ये चीज होता है। माफ करना, छठ मैया अहंग ना दे, हमेशा आपके चरणों का दास, पूर्वांचल के लोगों का हम चरणों का दास रहे हैं, हम बने रहे, छठ मैया की कृपा पात्र रहे। लेकिन लोगों में अहंग की लड़ाई भी हो गया है, हम बड़ा तो हम बड़ा करने की कोशिश है। ये संस्थाएं जितनी बनी है उतने ही हमारा कमजोर हुआ है। संस्था बननी चाहिए, संस्था के द्वारा विकास होनी चाहिए, लेकिन जब सामाजिक समरसता की बात आवे तो सभी संस्था एक एकजुट हो जाए, ये तभी संभव होगा जब अहंग लोगों का खत्म हो जाए। मैं बड़ा मैं बड़ा नहीं, समाज बड़ा, तभी ये संभव हो सकता, अन्यथा नहीं हो सकता है।
एक थोड़ा सा राजनीतिक से सवाल है कि आज छठ की चर्चा हो रही है और दिवाली के बल्कि दो चार दिन पहले से ही छठ की चर्चा चल रही है और छठ की चर्चा चल रही है तो चाहे किसी भी पार्टी के लोग हों, वो भाजपा के हों, वर्तमान आम आदमी पार्टी के हों या आपके कांग्रेस पार्टी के लोग हों, सबको ही जब छठ की बात आती है तो पूर्वांचल के लोग एक बार महाबल मिश्रा का नाम जरूर लेते हैं। लेकिन ऐसा क्या कारण रहा कि सब नाम लेते हुए भी आपको सत्ता से दूर कर दिया?
मैं एक बात बताऊं, अब तो ये बात हो रहा है, देखिए आज देश में बड़े बड़े लीडर जो हमारे पूर्वज ने स्वतंत्रता संग्राम में लड़ाई लड़ा, आज लोग भले ही भूल जाएं लेकिन हृदय में तो नाम रहता है। आज पूर्वांचल के लोग किसी कोने में बात करते हैं तो कहते हैं पूर्वांचल को यदि सम्मान कोई दिलाया तो उसका नाम महाबल मिश्रा है। और मैं उस तीन आदमी को बड़ा प्रणाम करता हूं जिनके शहादत पर पूर्वांचल को ताकत मिला। मैं उन्हें नमन करता हूं, उनके माता पिता को नमन करता हूं जो उन तीन आदमी के शहादत हुआ। उन्नीस सौ पचासी में पहला सुनील मरा, दूसरा में दो आदमी हमारे मरे। आज उनको मैं याद करता हूं, नमन करता हूं। लेकिन लोग आज राजनीति करते हैं, हम राजनीति नहीं, हमने केस भुगता है पूर्वांचल के खातिर, समाज के लिए। आज मुझे गर्व है जो पूर्वांचल का नाम यदि दिल्ली में छठ पूजा कौन शुरुआत कराया तो अंदर से भोजपुरी समाज और क्या भोजपुरी समाज के बहुत सारे लोग यहाँ रहते हैं, बहुत सारे भोजपुरिया लोग रहते हैं, मैथिली भाषी लोग रहते हैं। मैथिली भोजपुरी के एक आदमी का कौन निर्माण निर्माण कराया, दिल्ली में कौन संगठन बनाया, तो उसका नाम महाबली मिश्रा आएगा। और रिकॉर्ड बोलता, मैं नहीं बोलता। तो बात ऐसी है, आज लोग वो संस्था के माध्यम से राजनीति में घुसना चाहते हैं। महाबल मिश्रा वो संघर्ष करके, लाठी खा के, गोली खा के, केस लड़के हमने संघर्ष किया है। तो उस महाबल मिश्रा का नाम कोई मिटाना चाहेगा वो नहीं मिटेगा, महाबल मिश्रा का नाम रहेगा। जैसे आज बहुत सारे हमारे लीडर हैं, आपने दस ग्यारह मूर्ति देखा, ग्यारह मूर्ति, ग्यारह मूर्ति में कोई पद पर नहीं था, लेकिन हिंदुस्तान के जब तक जमीन रहेगा तो ग्यारह मूर्ति में उसका नाम रहेगा। तो इसी तरह से दिल्ली में जब तक दिल्ली रहेगा, छठ पूजा के लिए, तीर्थ कमेटी के लिए, भोजपुरी मैथिली अकादमी के लिए, अनाथाज कॉलोनी के लड़ने के लिए, पूर्वांचल के सम्मान की कोई बात आएगा तो महाबल मिश्रा का लोग ईमानदारी से नाम लेना चाहेंगे तो आएगा। हाँ, मन में बेईमानी है, नाम न ले तो मुझे क्या पता, कल मेरा बेटा भी नाम पत्थर हटा दे, जो मेरा बाप क्या किया, जो किया सब मैं ही किया, तो मैं क्या कर सकता हूं।
महाबल जी, अनधिकृत कॉलोनियों का आपने चर्चा की यहाँ पर, तो मोदी सरकार ने सत्रह सौ सत्तानवे अनधिकृत कॉलोनियों को पास कर दिया, तो क्या लगता है कि पूर्वांचल वासियों को कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं से सेंधमारी की जा रही है, क्योंकि दिल्ली में चुनाव भी।
नहीं, अभी नोटिफिकेशन आना बाकी है। नहीं, अभी आप इस पर क्वेश्चन कर दिए, मैं बड़ा लंबा जवाब दूं क्योंकि मैं मास्टर प्लान का मेंबर रहा हूं, बहुत अनुभव है मुझे, और 12 साल डीडीए का सदस्य रहा हूं, तो मुझे अनुभव इसका बहुत ज़्यादा है। अभी नोटिफिकेशन होना बाकी है, केंद्र में पहले 18 साल तारीख से हाउस चालू होगा, तब उसमें बिल पास होगा, बिल पाने पास होने के बाद नोटिफिकेशन आएगा। अभी तो कैबिनेट पास किया है, कैबिनेट पास किया, उसमें क्या संशोधन होगी उसकी बात नहीं। लेकिन अनऑथराइज कॉलोनी 614 कॉलोनी उन्नीस सौ तिरासी में पास हुआ था, as it is master plan से बसा नहीं है। तो मास्टर प्लान से नहीं बसा तो इसको रेगुलाइज करने की बात है नहीं, मालिकाना हक देने की बात आएगी। जो मालिकाना हक हो हमारे पावर अटर्नी को, ये माने जो पावर ऑफ अटर्नी ही असली डॉक्यूमेंट है, तभी ये संभव होगा। सरकार की नीयत को मैं बहुत बधाई देता हूँ, उन्होंने स्टेप लिया उसके लिए बधाई भी देता हूँ।
मिश्रा जी, हम थोड़ा सा अतीत में चलते हैं। जब 2002 में आपने अपने ही सरकार से कहा था कि छठ की छुट्टी हो और शीला दीक्षित जी उस समय तत्कालिक मुख्यमंत्री थी, आपको क्या कठिनाई लगा होगा? जब आपने कहा होगा तो कैसी प्रतिक्रिया उस समय सरकार की थी?
ऐसी प्रतिक्रिया थी जो मैंने 1999 में शीला जी को कहा, वो कहिए छठ क्या होता है महाबल, तो मैं उनको मैं छठ घाट पर घुमाने के लिए ले गया। पहले आईटीओ घाट ले गया, फिर वजीराबाद घाट ले गया, फिर गीता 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 कॉलोनी ले गया, कुदसिया घाट ले गया, भलसपा जहांगीरपुरी ले गया, नरेला ले गया। और जब मैंने घुमाया तो मुझे बोला महाबल आंख खोल दिया तुमने, ये छठ बननी चाहिए और दिल्ली में छठ की छुट्टी होना चाहिए। लेकिन विधानसभा में जब मैं उठाया तो छप्पन विधायक उस समय हाउस में थे, सत्तर में से छप्पन विधायक उपस्थित थे। छप्पन में सात मंत्री कुछ बोलते नहीं है, दो स्पीकर कुछ नहीं, नौ बाकी रह गया। छप्पन में से नौ में से सैंतालीस, सैंतालीस में एक मैं बोलने वाला था, तो सैंतालीस में से चालीस विरोध किया था, चालीस विरोध किया था महाबल मिश्रा दिल्ली को बिहार बनाना चाहते हैं। लेकिन आज मुझे खुशी है जो चालीस जो विरोध किया था वो घाट पर छठ मैया को प्रणाम करते हैं। तो छठ मैया की जीत है, ये मेरी जीत नहीं, छठ मैया उनको सुबुद्धि दिया। कठिनाई बहुत आई क्योंकि लीगल में गया, जब भाई छठ पूजा होगा तो अन्य प्रदेश के लोग भी रहते हैं यहाँ, उनकी भी पूजा को रेगुलराइज करना पड़ेगा, उनकी भी भाषा की बात करनी पड़ेगी, बहुत सारे दिक्कतें आई। लेकिन इन दिक्कतों को सामना किया मैंने और सामना किया और बनवाया। भाई कमजोर नहीं थे, मुझे होना भूख हड़ताल पर बैठना पड़ा था, अनऑथराइज कॉलोनी के लिए भूख हड़ताल पर बैठ गया मैं, सीएम के सामने, घर के सामने बैठ गया, बैठा सीएम के सामने, डॉक्यूमेंट मैं देता हूँ, डॉक्यूमेंट कहिए तो आपके टीवी पर दिखा देता हूँ डॉक्यूमेंट। मैं सीएम साहब के घर के बाहर बैठ गया, जो रेजोल्यूशन लाओ किसी कॉलोनी को तोड़ने का हम नहीं देंगे परमिशन, नहीं बात कर लेते, आप भी उसमें आइए। तो हमने उसका भी किया। अनऑथराइज कॉलोनी के निन्यानवे में हमने कहा अनऑथराइज कॉलोनी में काम नहीं तो कुर्सी छोड़ दो, मैंने ये भी कहा और काम शुरू कराया। तो अनऑथराइज कॉलोनी का काम के लिए तेईस केस भुगत रहा हूँ, सोलह केस खत्म हो गया, सात केस बाकी है। तो बात केस लेना नहीं, हमने अपने लोगों की मजबूती दिया। हिंदुस्तान के कोने कोने से जो लोग आया था उनको मजबूती दिया, उनके बच्चे आज पढ़ लिख के डॉक्टर बन गए, सीए बन गए, अच्छे आप जैसे लोग बने, खुशी है। लेकिन एकजुटता में बिखराव जो आया है वो दुख है। मुझे हारने की बात नहीं दुख है, दुख इस बात की है जो एकता में हमारी कमी आया है। लोग हर आदमी, हर तीसरा व्यक्ति राजनीति में आना चाहते हैं, तो वो यदि अपनी बात नहीं करेंगे तो कैसे होगा। लेकिन अपने पूर्वज को भुलाना नहीं चाहिए, जो कौन क्या किया है, आप आगे क्या कर रहे हो वो करो। लेकिन मुझे खुशी है जो आज छठ जो छोटा सा सपना देखा था वो आज बरगद का पेड़ ले लिया है। उस बरगद के पेड़ को रूप सींचने का काम जो करे, लेकिन लगाने का काम तो महाबल मिश्रा किया।
महाबल जी, छठ को राजनीति से किस तरह से अलग देखना चाहिए आज के राजनीतिज्ञों को?
जितनी भी सरकार आ रही है, चाहे अभी नगर निगम देखिए, चाहे दिल्ली सरकार देखिए, केंद्र सरकार, सब श्रेय लेना चाहता है। अरे श्रद्धालु बन के काम करो, जो जिसके पावर में है वो काम कीजिए। छठ को राजनीतिकरण नहीं करना चाहिए। मैं माफी चाहता हूं, छठ की राजनीतिकरण नहीं करें। मुझे कहेंगे आप राजनीति करें तो मैं छठ की राजनीति नहीं, छठ को दिल्ली में देखिए आदिकाल से छठ होता है, कोई छठ के बारे की महिमा का गुणगान करने की शक्ति हमें नहीं है, लेकिन दिल्ली में और हिंदुस्तान के कोने कोने को छठ का जो विस्तार हुआ उसमें महाबल मिश्रा का थोड़ा न थोड़ा छठ मैया का आशीर्वाद था जो मेरा योगदान रहा। लेकिन छठ पूरा मैं कहूं जो मैं ही किया ऐसी नहीं, सबका सहयोग मेरे पीछे रहा। मैं तो सिर्फ अगुआ था, उसके पीछे आप जैसे लोगों का सहयोग था जो मैंने किया।
महाबल जी, जैसे देखा जाता है कि जो महिलाएं होती हैं इसमें बहुत ही श्रद्धा से करती हैं अपनी मतलब पूजा पाठ घर के लिए, बच्चों की सुख शांति के लिए, अपने अपने पतियों की लंबी उम्र के लिए। तो महाबल जी किस प्रकार से छठ पूजा के लिए पूजा करते हैं, क्या क्या चीज़ें?
हम तो कहते हैं छठ मैया हमारे समाज को सबको सुख समृद्धि दें, सबको पुत्र से ना पुत्र हो, जो क्योंकि ये मेन पूजा होता है, जो महिला अपने व्रत कहती है, जो पुत्र नहीं होता तो वो पुत्र हो, महिला कहती है हमारे बच्चे सुखमय हो, उसमें बहुत सारा के लोग मान्यता मानते हैं और सबको भगवान पूर्ति करते हैं। हम तो मैया से एक ही प्रार्थना करते हैं कि हमारे समाज में एक होने का, एक सूत्र में बंधने का, सबको दे, मनसा दे, छठ को राजनीतिकरण न करके सामाजिकरण, राजनीतिकरण से हट करके श्रद्धा के रूप में मनावे, ये हम कामना करते हैं।
महाबल जी, जब तीर्थ कमेटी आज बड़ा चर्चा में है और आया कि ग्यारह सौ छठ घाट अभी दिल्ली में मैंने बन रहे हैं और इस बार दिल्ली सरकार ग्यारह सौ छठ, लगभग ग्यारह सौ छठ घाटों पर छठ कराएगी। जब आपने विधानसभा में 21 अक्टूबर 2002 को विधानसभा में आप तीर्थ कमेटी गठित करने के लिए आपने कहा था, तो आपके पार्टी के लोगों की क्या प्रतिक्रिया थी?
मैं कहा ना, सत्तर में से छप्पन थे, छप्पन में से छियालीस तो कौन सा पार्टी नहीं उसमें संलिप्त था।
मैं तो कहा पूरी विधानसभा की चर्चा कर दिया, कौन नहीं अपोज किया, लेकिन आज वही लोग छठ मैया की मुबारक, छठ पूजा महोत्सव की मुबारक बोर्ड पर देते हैं और घाट पर चलने वाला, तो यही छठ हैं, हैं जो सबका सर झुका दिया अपने चरणों में। ये जीत हमारी है, ये छठ मैया की जीत है और आज मुझे खुशी है इस बात की।
महाबल जी, छठ के लिए आपको अपनी ही पार्टी का विरोध झेलना पड़ा। आज का लगता है आपको, चाहे बीजेपी हो या दिल्ली सरकार हो, सब पूर्वांचल वासियों और छठ को लेकर जो है वो राजनीति कर रही है और दिल्ली में भी चुनाव भी नज़दीक है, तो क्या लगता है कि ऐसे में इस बार पूर्वांचल वासियों को कुछ ज़्यादा दिल्ली सरकार की तरफ से या बीजेपी की तरफ से लगता नहीं आपको दिए जाने की कोशिश है?
ऐसा है, आपने कहा एक हजार घाट ग्यारह सौ घाट बनी है। बच्चा पैदा ही लेते आईएएस नहीं बन जाता, उसके लिए प्रयास करना पड़ता है। तो हम जो शुरुआत किए थे, नियम बना कठिन था, जो बिहार के ये आराध्य पूजना पूजा दिल्ली में वो रजिस्टर्ड होना अन्य प्रदेश में पहला बार, और तीर्थ कमेटी में समझ, बिहार में तीर्थ कमेटी में नहीं है, आपको याद दिलाता हूं, बिहार में तीर्थ कमेटी में नहीं है, लेकिन तीर्थ दिल्ली में तीर्थ कमेटी में है। तो ये बनाने में मुश्किल तो लगा, लेकिन जो भी सरकार आएगा वोट के लालच में अब उसको बढ़ाएगा और बढ़ाने का काम कर रहा है। मुझे खुशी है इस बात में, मुझे दुख नहीं है और बढ़े। लेकिन जब शुरुआत हुई थी उस समय अंठावन लाख मात्र वोट थे, अंठावन लाख वोट थे, अब एक करोड़ उनसठ लाख है, ध्यान रखिएगा। तो जैसा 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 जनसंख्या बढ़ेगी, मांग बढ़ेगी, वैसे घाट बढ़ेगी। तो एक में कोई किसी पार्टी का एहसान नहीं है, जनसंख्या के आधार पर मांग बढ़ी है और बढ़ते जाएगा। एक हजार का दो हजार घाट बनेगा जनसंख्या के आधार पर। उस समय अंठावन लाख मात्र वोटर थे, आज एक करोड़ उनसठ लाख वोट है। तो ये वोट जो बढ़ा है, जनसंख्या जो बढ़ा है, तो घाट की संख्या बढ़ी है। इसमें पार्टी एहसान क्या किया है? जो भी सरकार आएगा, अरे हम घर बनाते हैं तो हम अपने सोच के बनाते हैं दो बेटा के लिए, और बोटा बेटा को पोता, पोता को पोता हो जाए तो बढ़ाना ही नहीं पड़ेगा। तो यही छठ मैया की कृपा है, जो जनसंख्या बढ़ी तो घाट बढ़ रहा है, घाट बढ़ा तो आपने कोई काम नहीं, घाट बढ़ा है, जनसंख्या बढ़ा है, आप, आपको सरकार बनाना है, वोट लेना है, पूर्वांचल से मोहना है, तो आप छठ के माध्यम से, भोजपुरी मैथिली अकादमी से बनाने से माध्यम से आप योग कीजिए। लेकिन भाषा की समृद्धि और छठ की समृद्धि जो हो तो भावना से हो, राजनीति से प्रेरित ना हो।
अंतिम सवाल आपके संसदीय क्षेत्र से। आपके संसदीय क्षेत्र में मैं सबसे पहले डाबड़ी छठ घाट शुरू हुआ, उसके बाद आप वन विभाग की ज़मीन को जिसमें पार्क में तब्दील किया था, नगरवन पार्क, और वहाँ एक भव्य छठ का आयोजन होता था, लेकिन वो छठ बंद हो गया। आप इस पे क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मुझे नगर वन को पार्क में बदलना, जब मैं चुनाव लड़ रहा था तो मुझ, मैंने कहा इस, जब अंठानवे में एमएलए का चुनाव लड़ रहा था तो मैंने कहा इस नगर वन को, इस जंगल को हम पार्क बनाएंगे। तो एक आदमी मुझे कार्यकर्ता कहा, जो तरहत्थी में केस जन्मना, गेहूं उपजना, आइए घा हमने तरहत्थी में गेहूं उपज जाएगा, ये पार्क बनेगा। मैंने ए के वालिया हुआ करते थे मंत्री ने, हमने मीटिंग किया और छठ घाट की निर्माण और जंगल को पार्क में तब्दील किया और वाटर हार्वेस्टिंग के नाम से मैं बनाया जो छठ उसमें मनेगा। लेकिन जब तक मैं एमपी रहा, एमएलए रहा, तब तक तो मनता रहा। मेरे जाने के बाद उसमें एक कारण बन गया, जो छठ घाट तो रहा लेकिन उसके माध्यम से उस पार्क में बिजनेस होने लगा, टेंट बुक होने लगा। और टेंट हम करते थे पाँच सौ रुपये में, हम टेंट बुक करते थे पाँच सौ रुपये में शादी करता था और वो चौकीदार को देता सफाई करने के लिए पाँच सौ रुपये दे दो, सफाई करना कोई लेता नहीं था। पाँच सौ रुपये मात्र था सफाई कराने के लिए, शादी खत्म, टेंट उखड़े, पाँच सौ रुपये वहाँ दो और सफाई करा लो। लेकिन अब बुकिंग होने लगा, कोई ग्यारह हजार का, कोई इक्कीस हजार का, वो सरकार के खाता में नहीं जाने लगा। इसके बाद इतना ही नहीं, टेंट वाले से कमीशन भी फिक्स हो गया। जो टेंट लगाएगा, फलाना टेंट लगाएगा, उसी से बुक करोगे। अरे बेटी की शादी मेरा और टेंट बुक करोगे तो तुम, हम किससे कराएंगे, हम पर छोड़ दो। तो वो झगड़ा हुआ, कंप्लेन हुआ, जिससे नगर वन वाले संज्ञान में आया और वो जहाँ शादी होता था वहाँ पेड़ पौधा लगा दिया और जो पार्क में जहाँ छठ बनती थी वो भी रोक दिया। तो ये पूर्वांचल के लोग जाने, पूर्वांचल के लोग जाने जो वहाँ आराम से छठ मना रहते थे। तो भैया सब सहूलियत नहीं मिलती। बरगद का पेड़ गिर जाएगा तो छाया कौन देगा? अंडी बगंडी तो आते जाते रहते हैं।
एक एक आखिरी सवाल मेरा आपसे महाबल जी। महाबल जी बताइए कि पूर्वांचल वासियों के लिए जब आपने इतना सब कुछ किया तो आखिरकार पूर्वांचल वासियों का मोह कांग्रेस से भंग हो गया फिर या महाबल मिश्रा से, ऐसा क्या हुआ?
देखिए, प्रजा उनके अपनी सोच है, मैं उसके बारे में नहीं कुछ कहूँगा, कमेंट करूँगा। आप चुनाव जीत हार होता है, लेकिन दुख इस बात का है जो वो लोग अपनी स्वाभिमान को नहीं समझे। स्वाभिमान क्या चीज़ होता है उसको ज्ञान की ज्ञान लेना पड़ेगा। मुझे भूले उसके लिए कोई नहीं, प्रणाम करता हूँ। वही पांच बार मुझे चुनाव भी जिताए थे, काउंसिलर से एमपी तक बनाया, मैं प्रणाम करता हूँ। अब कहाँ गलतियां हमसे हुई, कहाँ गलतियां, लेकिन हाँ बहुत बड़ा राजनीतिक बात मैं अभी नहीं करूंगा, जब राजनीतिक चर्चा कीजिएगा तो मैं उसमें करूंगा, लेकिन कहीं ना कहीं सोच में गलत हुआ है। आज जो स्वाभिमान हमारे यहाँ मिलता था या हम एक दूसरे से मिलते थे, वो न एमएलए मिलता है न एमपी मिलता है। महाबल मिश्रा घर में बैठता है तो प्यार से बैठ करके बात भी करता है, सम्मान भी पाता है। बेटी की शादी हो, बेटा की शादी हो, सत्यनारायण भगवान का पूजा हो, भाई गृह प्रवेश हो, महाबल मिश्रा उपस्थित हो जाता है। अब वो मिलते या नहीं मिलता है, उनको स्वाभिमान मिलता है या नहीं मिलता है। गांव के लोग आते थे शादी में, मैं जाता था, लाल बत्ती का गाड़ी रुकता था तो गांव तक चर्चा होते थे, अरे फलाना के शादी में तो एमपीओ साहब आयल रहलन हा, तो सम्मान गांव तक बढ़ता था। अब इनका सम्मान बढ़ता है या नहीं बढ़ता है वो धनंजय ज़्यादा बताएंगे, मुझे नहीं पता।
चलते चलते मिश्रा जी, आप हमारे दर्शकों और छठ व्रती और पूर्वांचलियों के लिए क्या कहना चाहेंगे?
मैं प्रणाम करता हूं व्रतियों को और छठ के त्यौहार पर दिल्ली के तमाम नेता, अभिनेता और जनता को मैं एक ही बात कहूँगा, जो छठ को राजनीतिकरण ना करके छठ की श्रद्धा पूर्वक मनावे और देश में समृद्धि हो, दिल्ली में समृद्धि हो, खुशहाल हो, आम सब के घर में भगवान समृद्धि दे, ये छठ मैया से कामना करता हूँ और हर परिवार में खुशियाँ हो, ये कामना करता हूँ। धन्यवाद।
धन्यवाद।